इंसान का घुस्सा उसे किसी भी हद तक आगे बढ़ने के लिए मजबूर कर सकता है या तो उसे वो घुस्सा बनाता है या फिर उसे पूरी तरीके से तोड़ देता है अब इस फिल्म में युध्रा में हमारा जो हीरो है यानि कि सिद्धान चतुरवेदी का जो किरदार है य गाड़ा है फिल्म देख चुका हूँ मैं दोस्तो नेशनल सिनेमा डे के उपलक्ष में और फिल्म का नाम है युद्रा जिसे लेकर आए है एक्सल एंटर्टेन्मेंट और इस फिल्म के डिरेक्टर है रवी उद्याबर चलिए बात कर लेते हैं क्या आप इस फिल्म को देख स में एक लड़का है जो कि बच्पन से ही एंगर इशू से ग्रसित है वो किस तरीके से अपने घुसे पर कंट्रोल करके उस घुसे को चैनलाइज करता है यहीं फिल्म की कहानी है और अपने माबाप के कातिलों का पता लगा कर उनका सफाद चट करता है तो दोस्तो फिल्म की कहानी शुरुवात होती है एक मैं ज्यादा नहीं बताऊंगा सिफ उपर कि सिनॉप्सिस आपको बताऊंगा फिल्म की कहानी की शुरुवात एक इंस्पैक्टर से होती है जिसका नम गिरीश है और उनकी वाइफ है प्रेड़ना दोनों यह अच्छे कपल है वाइफ होती है वो युद्रा को बड़ा करते हैं 55 सही युद्रा में एक तरीके के एंगर इशूस हैं आपको बता दू तो युद्रा का करदार जो है सद्धान चतुर्वेदी ने निभाया है जिन्हें बंटी बबली टू गली बॉय जैसी अमेजिंग फिल्म में हमें देखा था उन पर युद्रा के साथ आती है निखत जिसे पोट्रे किया है मालविका ने मालविका मोहन जी ने और उसके बाद वो कहती है कि एक काम करो तुम जो है N.C.T.A. यानि कि नैशनल कैड़िट ट्रेनिंग अटैडमी में भरती कर लो गोर्मेंट इंस्टिटूशन है वहाँ पर अतना सारा घुस्ता निकालो जितना तुम ड्रग माफिया को पकड़ो चोर उचको को पकड़ो ये पकड़ो देश की रक्षा करो सब ये काम कर लो और ये बंदा युद्रा एक अच्छा काम कर भी रहा होता है लेकिन एक अनफॉर्चुनेट एक्सिडेंट हो जाता है जिस जो भाग है वो उठके खड़ा होता है क्योंकि अब होने वाली है ड्रग लॉड सिकंदर की एंट्री ये ड्रग लॉड जो है इसी ने ही गिरीश और प्रेना की हत्या करी थी और ये बात जब रुद्रा को पता चलती है वो कैसे अपनी एनर्जीस को चैनलाइज करके इस ड बहुत शानदार लगा ऐसा लगा कि रवी उद्यावर जो इस फिल्म के डिरेक्टर है उन्होंने उनके स्टाइलाइज एक्शन की वजह से ही इस फिल्म को जो है अच्छी रिस्पॉंस मिल सकता है वैसे आपको बता दू इस तरहीके के एक्शन की अगर बात करें तो हमने रिसेंटली किल फिल्म में भी देखा था राइट रागव जोयल वाली फिल्म अगर आपको याद हो की तो लेकिन उससे और भी ज्यादा चारगुना ज्यादा स्टाइलाइज एक्शन जो है उसमें तो एक ट्रेन के अंदर था इसमें आप पहाड नदी घरने यह सब वो द पांच गुंडों को मार दें हाँ यह कंविंस हमें करते हैं वो अधरवाइस हमारे बॉलीवूड के अक्टर्स तो जब गुंडों को मारते हैं तो वो हेवी बॉड़ी और पता नहीं क्या-क्या चीजियों होती है वी एफेक्स की शॉट जादा होती है यहां पर सिधान्त क पहली की फिल्मों के कंपेर में उनकी जो पहली की फिल्म थी उसके कंपेर में यहां पर बहुत जादा स्टाइलाइस्ड लगी है वो देसी हमारे जो है जो है जो है जेम्स बॉन भी नजर आ रहे हैं और सिधान्त एक्शन फिल्मों में बहुत अच्छा कर सकते हैं इतना त के बाद से ही फिल्म और भी ज्यादा पेस पकड़ने लग जाती है और रागव इस फिल्म को एक एडिशनल पॉइंट देते हैं अगर मैं एक स्टार एक्स्ट्रा दूंगा इस फिल्म को तो रागव ज्योयल के परफॉर्मेंस के लिए जरूर दूंगा तो अगर बात की मातर 90 रुपे का टिकेट है और 37 अगर पसंद आए तो फिर वीकेंड में भी जबर्दस देखो तो फिल्म को टोटल मिला कि मैं साड़े तीन स्टार देना चाहूंगा संदहन चतुरवेदी को डेर स्टार जिन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है अभी तक के बेस् फिल्म को अगर आप एक्शन पसंद करते हैं अगर मारधार स्टाइलाइस वोजिन में हॉलिवूड फिल्म्स देखते हैं तो यह फिल्म आपके लिए ही है जाओ जाके फिल्म देखो and of course सिध्धान्त और रागव दोनुं के बारे में कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट जरू करना कि कैसा लगा उनका परफॉर्मेंस बाइबाए